अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग पढ़ेंगे इलियास फ़रहाद साहब को। हम लोगों ने मिशाल मालूफ साहब को पढ़ा और इलियास फ़रहाद साहब को देखते हैं। सबसे पहले इनकी पैदाइश, इन्होंने लिखा नहीं यहाँ पर, ये लिखा है अट्ठारह सौ तिरानवे में इनकी पैदाइश होती है। एटीन नाइन्टी थ्री, अट्ठारह सौ तिरानवे में इनकी पैदाइश होती है और वो कहाँ होती है? कफ़र शीमा में। कफ़र शीमा। मिशाल मालूफ साहब को हमने पढ़ा था ज़हला लुबनान में, और इनका हम याद करेंगे कफ़र शीमा। वो शमीम भाई के वीडियोज़ वो कहते हैं कि याद करने का अच्छा तरीका है, पढ़ो, ये पैदा होते ही कुफ्र कर दिए। वो देखिएगा अच्छा से उन्होंने बनाया है। तो कफ़र शीमा में इनकी पैदाइश है कब? एटीन नाइन्टी थ्री, अट्ठारह सौ तिरानवे में, और इनकी वफ़ात हो जाती है नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। दो कौल है, या तो उन्नीस सौ सतहत्तर में इनकी वफ़ात हो जाती है या फिर ये कि सेवेंटी सिक्स में वफ़ात हो जाती है, दोनों कौल है बहरहाल। और इनका लक़ब क्या है? एक तो लक़ब यहाँ पर सामने ज़िक्र है, शायर नमरूद कहते हैं इनको। क्या कहते हैं? शायर नमरूद। इसी तरह इनको कहते हैं शायर तबिया, शायर तबिया, ये भी इनका लक़ब है, शायर तबिया। दो लक़ब हो गए इनके, एक तो यहाँ सामने मज़कूर है शायर नमरूद और एक शायर तबिया भी इनको कहते हैं। तरक अल मदरसत फ़िल आशिरती व तदर्रब अल मिहन अल यदविय्यता। इन्होंने जब ये दस साल की उम्र के होंगे तो मदरसा पढ़ना छोड़ करके ये आ, कुछ हाथ के काम यानी कि मज़दूरी जिसे कहते हैं वो काम इन्होंने शुरू कर दिया होगा। उसके बाद कब की बात है? 1910। ये हम लोग पढ़े थे कि मिशाल मालूफ साहब के बारे में भी कि वो भी हिजरत कब किए हैं? 1910 में। फिर 1910, 1910 की बात है, ज़हब इला बराज़ील वनज़म्म इला अख़वैहि वदी व सईद फ़ी विलायत मीनास। विलायत मीनास में अपने दो भाई वदी और साद के साथ मिल गए। सुमंतक़ल इला सान बालो वज़ारा वज़ावला इद्दत आमालिन। और फिर सान बालो चले जाते हैं ब्राज़ील, जहाँ अस्ब अंदलुसिया की बुनियाद रखी जाती है ब्राज़ील में। और वहाँ पर इन्होंने ज़ावला युज़ाविल मुज़ावलन के माना महारत हासिल करना, काम करना। तो इन्होंने बहुत से काम की वहाँ पर, बहुत से कामों में महारत हासिल किया। काना उज़्वन फ़िल अंदलुस अस्बतिल अंदलुसिया, और ये अस्ब अंदलुसिया के ये रुकन भी रह चुके हैं। यहाँ तो तीन ही लोगों का सिलेबस में तज़किरा है, बाकी जब अस्ब अंदलुसिया पढ़ेंगे तो वहाँ सब लोग आ जाएंगे। उसके बाद है नाइनटीन ट्वेंटी वन, उन्नीस सौ इक्कीस की बात है। तज़व्वज बिन जोलिया बशारा जुबरान, किनसे शादी होती है इनकी? जोलिया बशारा जुबरान से इनकी शादी हो जाती है। तो ये याद कर लें, अच्छा है, जोलिया बशारा जुबरान से इनकी शादी हो जाती है। साहमा फ़ी मजल्लतिल जदीद मा तौफ़ीक़ ज़ाऊन, एक मजल्ला है जदीद, मजल्ला जदीद, उसमें ये काम करते हैं कि इनके साथ तौफ़ीक़ ज़ाऊन के साथ। अमिल फ़ी तहरीर जरीदा अल मुक़रिया, एक और अख़बार है मुक़रिया नाम से, उसमें भी इनके काम करते हैं। उसके बानी कौन है? मुक़रिया के बानी दूसरे वाली किताब में लिखा है सलीम लबकी, वो जो दूसरी किताब है यूजीसी नेट वाली 2019 वाली, उसमें है सलीम लबकी, इन्होंने ये अख़बार निकाला था जरीदा अल मुक़रिया।
उसके बाद है फिर 1948 उन्नीस सौ अड़तालीस की बात है, जाइज़त शेर मिन मजमा फ़ुआद अव्वल। इनको क्या है, मजमा फ़ुआद अव्वल से इनको शेर कहने की वजह से इनको इनाम दिया गया होगा। कब की बात है? उन्नीस सौ अड़तालीस की। वक़द मनहतहुल हुकूमतुल सूरियतु विसाम अल इस्तिहक़ाक़ मिन दर्जतिल ऊला। और सूरी गवर्नमेंट ने, हुकूमत ने इनको क्या दिया? विसाम अल इस्तिहक़ाक़ मिन दर्जतिल ऊला। ये तमगा दिया था इनको कि ये मतलब कि पहले दर्जे से ये शेर व शायरी कहने में पहले दर्जे का कुछ होता होगा तमगा, वो इनको दिया होगा उन्होंने। फिर नाइनटीन फिफ्टी नाइन, उन्नीस सौ उनसठ की बात है, ये सूरिया आते हैं। उन्नीस सौ उनसठ में ये सूरिया आते हैं। वक़ाम फ़ीहा वफ़ी लुबनान मुद्दतन काना मिन अत्यबी अय्याम ही और वहाँ क़याम करते हैं, उसके बाद लुबनान चले जाते हैं। एक मुद्दत वहाँ भी क्या क़याम करते हैं। कानत मिन अत्यबी अय्याम ही उनके बहुत ही अच्छे दिनों में से एक दिन थे, वो एक मुद्दत थी अच्छे मुद्दत में से। फिर दोबारा ये ब्राज़ील लौट आते हैं, दोबारा ये ब्राज़ील लौट आते हैं और ब्राज़ील में 1977 में इनकी वफ़ात हो जाती है। इनकी किताबें देखिए, यही बहुत अहम है। इनकी किताबें जो है इद्दत दवाविन अशेरिया, इनकी जो कुछ शेरी दवाविन हैं। और अच्छी बात यह है कि इनके जो शेरी दवाविन जो हैं ये सब क्या है, साल के नाम पर मुश्तमिल है, यानी कि फ़ुसूल अस्सना, क्या कहते हैं उसको, सालों के जो मौसम हैं उन नामों पर ये किताब के, इनके दीवान के नाम हैं। सबको एक में जमा कर दिया गया है और उसका नाम है दीवान Farhāt, चार अज्जा में। ये जो नीचे हम देख रहे हैं आप, दीवान रबी, एक ये रबी, दीवान सैफ़ मौसम गर्मा, खरीफ़ पतझड़ वाला मौसम और शिता सर्दी वाला मौसम। तो इन चारों को इसमें जमा किया गया है दीवानु हाथ में। और उसके अलावा फिर ये अलग अलग से भी शाये होंगे, दीवानुल रबी, दीवानुल सैफ़, दीवानुल खरीफ़, दीवानुल शिता। तो अगर हमसे पूछे कि अस्माउ फ़ुसूल सना के नाम से किन के ये हैं, तो इन्हीं के हैं, ठीक है। अस्माउ फ़ुसूल सना के नाम से दीवान किन के हैं, इन्हीं बंदे के दीवान हैं। इसी तरह इनका एक दीवान और क्या है, अहलामुर्राई। अहलामुर्राई एक किताब है इनकी, वो क्या है, नक़दुन इज्तिमाई फ़ी उसलूबिन हिवार, मतलब कि 1953 में ये किताब शाये हुई थी। तो इसमें क्या है, फ़ी उसलूबिन हिवार, एक सोसाइटी पर नक़द है, नक़द इज्तिमाई है। क्या फ़ी उसलूबिन हिवार, गुफ्तगू के अंदाज़ में, गुफ्तगू के अंदाज़ में इन्होंने इसमें नक़द से काम लिया है। इस तरह की इनकी ये है औदतुल गाइब, औदतुल गाइब ये भी दीवान है, औदतुल गाइब ये भी दीवान है, ये भी हम लोग लिख लें। औदतुल गाइब 1964 में ये किताब, ये दीवान शाये हुई इनकी। इसी तरह फ़वाकिह रजइया, फ़वाकिह रजइया, इसमें भी जो है कसाइद है, इसमें क्या है, कसाइद है, फ़वाकिह रजइया। एक इसी तरह इनका एक है हज़ियान क़सीदतुल्लती तुअब्बिरु अन तजरिबतिन इंसानियतिन, तुअब्बिरु अन तजरिबतिन इंसानियतिन।
तो कुल इतनी चीज़ें हैं। उस किताब में भी इतनी ही चीज़ें हैं, पर साथियों ने लिखा है बहुत ज़्यादा। तो इनके कुल दीवान कितने हो गए? पाँच दीवान हो गए। एक दीवान इनका रुबाइयात, रुबाई फर, जिसको फ़रहात के नाम से, जैसे सबसे पहले ऊपर है दीवान फ़रहात, ये कब शाये हुई थी? 1932 में, ये वाला। एक तो ये दीवान याद करें हम लोग, दीवान रबी, दीवान सैफ, दीवान ख़रीफ, दीवान शीता। ठीक, दीवान फ़रहात इनमें चारों को जमा किया गया है, जैसा कि साथियों ने लिखा रखा है मुझे। उसके अलावा दीवान फ़रहात दो हुए, रुबाइयात, दीवान फ़रहात दो, फिर उसके बाद अहलामुर्राई तीन, औदतुल गाइब और फ़वाक़ रजिया, चार पाँच हो गए। औदतुल गाइब ये भी दीवान है और फ़वाक़ रजिया भी दीवान है। और इसमें अच्छी बात है कि सन भी मेंशन है। औदतुल गाइब 1964 में और फ़वाक़ रजिया कब है? उन्नीस सौ सिक्सटी सेवन, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में ये किताब शाये हुई थी। चलिए अब रिकैप करते हैं इनके बारे में। इनका एक और कसीदा है बैनत तफ़ूला व शबाब, ये भी लिखे हम लोग, जगह खाली है। बैनत तफ़ूला व शबाब एक कसीदा है, बैनत तफ़ूला व शबाब, ये इनका क्या है? कसीदा है। इसी तरह इनके बारे में एक इनका वो है सिर ज़ातिया, उसका नाम है कालर रावी। क्या नाम है? कालर रावी, ये इनका सिर ज़ातिया है, कालर रावी, ये इनका क्या है? सिर ज़ातिया। चलिए रिकैप करते हैं इनकी पैदाइश क्या है। Ilyās Farhāt साहब की कब है? अट्ठारह सौ तिरानवे में। और वफ़ात कब हो जाती है? 1977 में। और ब्राज़ील में वफ़ात होती है, पैदाइश कफ़र शीमा में होती है, कफ़र शीमा में इनकी पैदाइश होती है। और फिर ब्राज़ील चले जाते हैं, कब की बात है ये? 1910 की, जिसमें और कौन है? मिशाल मालूफ साहब इनके साथ हैं। इसी तरह इनकी शादी किससे होती है? जोलिया बशारा जुबरान से। और फिर फिर इन्हीं की वजह से जुबरान से इनकी जो जुबरान जिनको हम लोग पढ़े, जुबरान खलील जुबरान से इनकी दोस्ती भी होती है, रिश्तेदारी लगती है इनकी। और ब्राज़ील में ये बहुत दिन रुके भी, वहाँ कुछ काम वाम भी किए और फिर अस्ब अंदलुसिया, अस्ब अंदलुसिया से जुड़ जुड़ गए ये। और उसके अलावा अस्ब अंदलुसिया के तासीस में जो है अमरीका अल जनूबिया, जनूबिया में जो कि अस्ब अंदलुसिया जनूबी में क़ायम हुआ है, तो इन्होंने साथ दिया कि इनका मिशाल मालूफ साहब का। उसी तरह औरिफ़ शेर बिनस आती है अलवतनिया अलकौमिया, इनका शेर में क्या है? अलवतनी अलकौमी, इनके अशार में हमें कौमी झलक, वतन की मोहब्बत इनके अशार में दिखती है। उसकी तरह ये 1959 की बात है, उन्नीस सौ उनसठ की बात है, ये दोबारा एक मरतबा सूरिया आते हैं, जैसे कि यहाँ मेंशन है। उन्नीस सौ उनसठ में क्या होता है, ये सूरिया आते हैं और फिर इनको बहुत ज़्यादा इकराम भी देती है वो गवर्नमेंट जो होती है। फिर ये लुबनान में भी रुकते हैं, फिर दोबारा ये जो है ब्राज़ील लौट जाते हैं और ब्राज़ील लौट जाते हैं। फिर इनकी 1977 में ब्राज़ील में ही वफ़ात हो जाती है।
तो कुल बातें इतनी ही हैं और ज़्यादा नहीं, जो ख़ास वही अस्मा फ़ुसूल सना, इनका जो दीवान है वो क्या है, साल के मौसमों के नाम से रबी, सैफ़, शिफ, सिता, ख़रीफ़, ये सब है इनका। और चलिए इतने ही है, बाकी दीवान वगैरह हम लोग क़ाल रावी इनका सीरत ज़ातिया, बैन तफ़ूला व शबाब एक कसीदा है, अहलामुर्रावी, अहलामुर्राई नक़दुन इज्तिमाईयुन। और इसी तरह इनके दवावीन में रुबाइयात, जिसे रुबाई फ़रहा, रुबाइयात Farhāt भी कहते हैं, 1925 में शाये हुई थी। उसके बाद ये है 1925 में अव्वल अमल ही, इनका पहला अमल क्या है, यही रुबाइयात। और उसके बाद दीवान Farhāt कब है, 1932 में। फिर रबी, सैफ़, ख़रीफ़, शिता दीवान Farhāt में ही बाद में शामिल किए गए होंगे या जब भी किए गए होंगे या अलग अलग भी निकाले गए होंगे। बहरहाल फ़ुसूल सना में ये लोग ये सब किताबें आ जाएंगी। फिर अहलामुर्राई है 1953 में, ये किताब जो है नक़द पर मुश्तमिल है। रावतुल ग़ाइब ये भी दीवान है। फ़वाकिह रजिया ये भी दीवान। हज़ियान एक कसीदा है जिसमें इंसानी तजर्बे को बयान किया गया है। बाकी और तो नहीं है। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, दुआ कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।